तुलसी का पत्ता और आपकी दुकान चलेगी नहीं, दौड़ेगी। हमारे बहुत सारे भक्त हमसे पूछते हैं कि गुरुजी हमारी दुकान नहीं चलती, उसके लिए हमें क्या उपाय करना चाहिए। हम दिन रात इसी मेहनत में लगे रहते हैं कि आपके लिए वो उपाय लेकर आएँ जिनको करने से आपकी दुकान ज़्यादा से ज़्यादा चलने लगे। आज मैं आपको तुलसी के पत्ते का एक ऐसा उपाय बताने जा रहा हूँ जिसको करने पर आपकी दुकान बहुत अच्छी चलेगी और आपकी दुकान पर कभी भी ग्राहकों की कमी नहीं होगी। आप सभी जानते हैं कि हमारे सनातन धर्म में तुलसी को साक्षात माँ कहा गया है, तुलसी को मोक्षदायिनी कहा गया है और ऐसा घर जहाँ पर तुलसी का पौधा होता है वह घर घर नहीं तीर्थ के समान होता है। तुलसी की पूजा करने वाले व्यक्ति के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं और जीवन में तुलसी की आराधना करने से मनुष्य के ऊपर कभी कोई पीड़ा कष्ट नहीं आता। अगर आप तुलसी की पूजा करते हैं तो आपके जीवन में सुख, सौभाग्य, मान, प्रतिष्ठा इन सब की प्राप्ति आपको होती है। आज मैं तुलसी के पत्ते का एक ऐसा गुप्त उपाय आपको बताने वाला हूं जिसको करने के बाद आपकी दुकान में बहुत सारे ग्राहक आना स्टार्ट होंगे। आपकी दुकान पर ग्राहकों की लंबी लंबी कतारें लगना शुरू हो जाएंगी। नमस्कार, सुस्वागतम, आभार। मैं Pandit Nitin Shastri आप सभी दर्शकों का आज के एपिसोड पर हार्दिक स्वागत करता हूं। उम्मीद है आप सभी स्वस्थ होंगे और भगवान भोलेनाथ की कृपा आप सभी के ऊपर बनी रहे। क्षेत्र में इंटरनेट की बहुत समस्या चल रही है, सरकार के द्वारा बंद किया हुआ है। तो प्यारे बंधुजनों, आज का यह उपाय हमेशा हमेशा के लिए आपकी तकदीर बदलने वाला होगा, आपके जीवन की रूपरेखा बदलने वाला होगा। भावे ही विदते देवा, अर्थात इस उपाय को विश्वास से आप कर लीजिए, आपकी जो भी मनोकामना है वो अवश्य पूर्ण होगी।
तो चलिए अब शंकर भगवान को प्रणाम करते हुए आज के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्युर्मोक्षीयमामृतात्। बोलिए शंकर भगवान की जय। तो प्यारे बंधुजनों, मैं Pandit Nitin Shastri Jyotish Miracle पर आप सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। उम्मीद करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और भगवान भोलेनाथ की कृपा आप सभी के ऊपर बनी रहे। अब मैं आपको तुलसी के पत्ते का उपाय बताने जा रहा हूँ, जिसे आपने बड़े ध्यान से सुनना है, क्योंकि अगर आप उपाय सही तरीके से करोगे तभी आपको उसका फल मिलता है। जल्दबाजी में और गलत तरीके से किया गया उपाय कभी भी कोई फल नहीं देता। तो उपाय शुरू करते हैं। इस उपाय को आपने लगातार सात शुक्रवार करना है। शुक्रवार की सुबह आपने तुलसी के एक पत्ते को लेकर अपनी दुकान पर आना है और उस तुलसी के पत्ते को गंगा जल में धोना है। अब आपने इस तुलसी के पत्ते पर पीले चंदन का तिलक लगाना है, ओम विष्णवे नमः बोलते हुए, क्योंकि तुलसी जो है उन्हें वृंदा कहा जाता है, अर्थात भगवान नारायण जी की पत्नी। अब आपने इस तुलसी के पत्ते को अपनी दुकान के मंदिर में रखना है और तुलसी की माला या रुद्राक्ष की माला से ओम नमो भगवते वासुदेवाय द्वादक्षर मंत्र का एक माला यानी कि 108 बार जाप करना है। जाप पूर्ण होने के बाद तुलसी के पत्ते को उठा करके आपने अपनी दुकान के गुल्लक में रख लेना है। ये आपको शुक्रवार की सुबह का उपाय करना है। अब आपने अगले शुक्रवार को यानी कि नेक्स्ट शुक्रवार जो आएगा, पुराना तुलसी का पत्ता चलते हुए पानी में प्रवाहित कर देना है। उसकी जगह पर नए पत्ते को आपने गुल्लक में रखना है। नए पत्ते को आपने वैसे ही रखना है, गंगा जल से धोकर पीला तिलक लगाकर द्वादक्षर मंत्र का जाप करने के बाद फिर से उसको गले में स्थापित करना है। लगातार सात शुक्रवार बीच में बिना कोई शुक्रवार मिस किए इस उपाय को आपने करना है और जितना जल्दी इस उपाय को आप करोगे उतना ही जल्दी इसके जो परिणाम हैं वो भी आपको मिलने शुरू हो जाएंगे। वैसे तो इस उपाय का जो रिजल्ट है, जैसे ही आप शुक्रवार को ये उपाय शुरुआत करेंगे, अगले दिन से आपको इसके जो रिजल्ट हैं मिलने स्टार्ट हो जाएंगे और आपकी दुकान में ग्राहकों की बढ़ोतरी होना स्टार्ट हो जाएगी, दुकान की बरकत बढ़ने लगेगी, व्यापार में लाभ होने लगेगा और आपकी दुकान में लक्ष्मी माता धन का आगमन होने लगेगा। जितना अधिक धैर्य से, साहस, विश्वास से इस उपाय को आप करेंगे, उतना ही जल्दी इसके सुंदर परिणाम आपको प्राप्त होंगे। अगर आज के एपिसोड से जुड़ा हुआ आपका कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना वह प्रश्न हमसे पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे अगले एपिसोड में किसी नए विषय के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप सभी भक्त हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आप सभी के ऊपर बना रहे। ओम नमो शंभवाय च मयो भवाय च नमः शंकराय च मयस्कराय च शिवाय च शिवतराय। बोलिए शंकर भगवान की जय। हर हर महादेव।